Hello everyone, welcome to the channel of KV TEACHERS GUILD. तो बच्चों आज इस वीडियो में हम क्लास फोर ईवीएस का एक Question Paper डिस्कस करेंगे। ये सेशन एंडिंग एग्जाम 2021 टू 22 का Question Paper है for Kendriya Vidyalaya students. First question is observe the picture and choose the correct options. इस पिक्चर को ऑब्जर्व करिए एंड then जो क्वेश्चंस आपसे पूछे गए हैं उन्हें आंसर करना है। What do you observe in the picture? आप पिक्चर में क्या ऑब्जर्व कर रहे हैं? A person sitting in sunshine, कोई पर्सन है जो कि धूप में बैठे हुए हैं। A vegetable seller in the market, ये एक वेजिटेबल सेलर है जो कि वेजिटेबल्स बेच रहे हैं मार्केट में। A cook doing preparation for food, या फिर ये कोई कुक है जो कि खाना बनाने की तैयारी कर रहे हैं। अ मैन कटिंग वेजिटेबल, या फिर कोई मैन पर्सन जो है वो वेजिटेबल्स कट कर रहा है। So B option is correct. एक वेजिटेबल सेलर हमें दिखाई दे रहा है पिक्चर में who is selling vegetable in the market. Second question is two vegetables which are smooth in touch are. दो वेजिटेबल्स कौन सी है इन ऑप्शंस में से जिनका जो टच है वो स्मूथ है? Ginger and carrot, green chilli and tomato, ginger and tomato, carrot and bitter gourd. So B option is correct. Green chilli, हरी मिर्च और टमाटर का जो टच है अगर आप आउटर सरफेस को देखेंगे वो स्मूथ है। Vegetable which do not spoil quickly is, इनमें से कौन सी वेजिटेबल जल्दी खराब नहीं होती है? कोरिएंडर, धनिया, टमाटर, अनियन, प्याज या फिर स्पिनच, पालक। So C option is correct. Onion जो है ये काफ़ी दिनों तक चल जाते हैं, इजीली स्पॉइल नहीं होते। What could this person do to keep vegetable fresh for longer time in summer season? Summer season में ये जो वेजिटेबल सेलर है ये अपनी वेजिटेबल्स को ज़्यादा लंबे टाइम तक फ्रेश रखने के लिए क्या कर सकते हैं? He shall keep it in closed container, किसी क्लोज्ड कंटेनर बंद डब्बे में इसको रख देंगे, वेजिटेबल्स को रख देंगे। He shall sprinkle water on the vegetables, उनके ऊपर वाटर स्प्रिंकल करते रहेंगे। He shall keep a heavy metal sheet on vegetables, vegetable के ऊपर कोई हैवी मेटल की शीट रख देंगे। He shall keep the vegetable in open sunlight, या फिर उसको सनलाइट धूप में रख देंगे। बी ऑप्शन इज करेक्ट। आपने देखा भी होगा वेजिटेबल सेलर्स जो हैं वेजिटेबल्स पर वाटर स्प्रिंकल करते रहते हैं जिससे कि वो फ्रेश रहें। Which two vegetable are required for healthy eyesight? Healthy eyesight के लिए आपको इनमें से कौन सी दो वेजिटेबल्स खानी होती है? Lemon and ginger, carrot and beetroot, onion ginger, lemon onion. So B option carrot and beetroot. और जो आपकी ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स हैं वो आपको खानी चाहिए। नेक्स्ट फिर से एक और पिक्चर आपको दी है, दो पिक्चर्स दिए हैं, इनको ऑब्जर्व करना है एंड then जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उन्हें आंसर करना है। फर्स्ट पिक्चर में आपको एक बर्ड दिखाई दे रही है जिसने जो कि अपने नेस्ट में बैठी है और नेस्ट उसने दो लीव्स को स्टिच करके बनाया हुआ है और यहाँ पर इस बर्ड की पिक्चर आपको दी है अलग से। क्वेश्चन है which bird has made this nest? ये नेस्ट किस बर्ड ने बनाया है? टेलर बर्ड, कोयल, स्पैरो या फिर weaver bird. So A option is correct, tailor bird.
What is the nest made up of? ये नेस्ट किस चीज़ से बना है? Leaves and grass, cement and stone, mud and water, glass and wire. So A option is correct, leaves and grass. What is special about this nest? इस नेस्ट के बारे में क्या स्पेशल है कि it is made in ground near sea shore, ये सी शोर के पास में ग्राउंड पर बना हुआ है। It is made by stitching leaves together, ये लीव्स को एक साथ स्टिच करके बनाया गया है। It is made among thorn of cactus plant, ये कैक्टस प्लांट के जो थॉर्न्स हैं कांटों के बीच में बनाया गया है। The bird keeps pebbles, cement pieces inside it, या फिर बर्ड ने इसके अंदर पेबल्स, पत्थर और सीमेंट के पीसेज रखे हैं। सो इजी क्वेश्चन है, B option is correct. Bird ने इसको लीव्स को स्टिच करके बनाया है। The feet of this bird help her in, जो टेलर बर्ड है उसके फीट उसको किस चीज़ में हेल्प करेंगे? स्विमिंग इन द वाटर, क्योंकि ये एक वाटर बर्ड नहीं है डक की तरह, तो ये इसको हेल्प नहीं करते हैं वाटर में स्विमिंग करने के लिए। Holding the branch to catch the prey, to fly. Mostly trees पर ही ये रहती है, सो इसके जो फीट है वो हेल्प करेंगे इसको ब्रांच को होल्ड करने के लिए। The beak of the bird is design to, इस बर्ड के बीक को कैसे डिज़ाइन, मतलब क्या इसका मेन वर्क है, किस चीज़ के लिए डिज़ाइन किया गया है इसे? To tear and eat meat, meat को टीयर अपार्ट करने के लिए, उसको खाने के लिए, टू क्रश ग्रेन्स, ग्रेन्स को क्रश करने के लिए, to make hole in tree trunk, tree trunk में होल बनाने के लिए, या to find insect from mud, mud से इंसेक्ट ढूंढने के लिए। एक्चुअली किसी जनरल बर्ड की जो बीक है वो इनमें से अलग-अलग कामों के लिए बनी होती है, जैसे कि ट्री में, ट्री ट्रंक में होल करने के लिए जो बीक डिज़ाइंड है वो वुड पेकर की है, ग्रेन्स को क्रश करने के लिए पिजन्स की होती है, मीट को टीयर अपार्ट करने के लिए, खाने के लिए ईगल की बीक होती है। बट टेलर बर्ड की जो बीक है वो स्पेशली डिज़ाइन की गई है, वो as a sewing needle work करती है। It works like a sewing needle, जैसे कि एक सुई होती है आपकी, स्पेशली स्टिचिंग के लिए उसको डिज़ाइन किया गया है। सो ये ऑप्शन होना चाहिए था। Okay, anyways, next, identification and classification. What is O R S? O R S क्या है? O R S oral rehydration solutions, जो कि यूज़ किया जाता है टू ट्रीट डिहाइड्रेशन, डायरिया वगैरह की वजह से जो कई बार लोगों को हो जाता है। So oral rehydration solutions which is used to treat dehydration. Okay, next. What is langar? Cooking and eating together in Gurudwara is called langar.
द्वारा। Next, name two ingredients which are part of garam masala. कोई भी दो इंग्रेडिएंट्स जो कि गरम मसाला का पार्ट है, cumin seeds, then, uh, coriander, cardamom and, uh, black pepper, then, uh, dry ginger, cinnamon, कुछ कोई भी दो आप लिख सकते हैं। Write one difference between living and non living things. So living things can, uh, breathe, eat, ये सांस लेती हैं, ईट, ग्रो करती हैं, रिप्रोड्यूस करती हैं, मूव करती है एक से दो जगह पे, दे हैव सेंसेस, और ये सब चीज़ें नॉन लिविंग थिंग्स में नहीं होती। So they don't breathe, eat, grow, reproduce और move. What is the official language of Abu Dhabi? Abu Dhabi की ऑफिशियल लैंग्वेज है अरेबिक। नेक्स्ट टू मार्कर्स हैं। What is kadha prasad? Kadha prasad हलवे के जैसा ही होता है। So it is a sweet made up of, uh, wheat flour, ghee and sugar. Why did Holgundi not have water shortage earlier? Holgundi में वाटर शॉर्टेज क्यों नहीं थी? Because they filled the tank with water when it rained. वो अपनी टैंक्स को तभी पानी से भर लेते थे जब बारिश होती थी, with water when it rained. Write two duties performed by the doctor on naval ship. Naval ship पर कौन सी दो एक्टिविटीज़ डॉक्टर परफॉर्म करते हैं जो कि वाहिदा प्रिज्म ने बताई है? सबसे पहले तो वो इंश्योर करते हैं कि सभी फिट एंड हेल्दी हो। सो फर्स्ट ड्यूटी है उनकी to make sure that everybody on the ship on the ship stays fit and healthy. Regular checkup करते हैं सभी सेलर्स का, ऑफिसर्स का। सो सेकेंड ड्यूटी है to carry out regular medical checkups of all officers and sailors. Okay, next. Next is, ये 4 मार्क का क्वेश्चन है। Write the various steps involved in making the, uh, the Pochampally saris. Pochampally sari बनाने के क्या कुछ स्टेप्स हैं? सबसे पहले तो आपको थ्रेड परचेज करने होते हैं। So first is buying the bundles of thread.
फिर आप उन्हें पानी में बॉईल करते हैं जिससे कि सभी डर्ट या फिर कोई स्टेन अगर थ्रेड के ऊपर हो वो हट जाए। So second step is boiling them in water to wash away the dirt and stains. Then उनको डाई करते हैं ब्राइट कलर्स में। So dyeing the thread with bright colours. फिर रोल करते हैं, number four, rolling them into bundles and then weaving के लिए they put them in loom. Then final step is, uh, putting them in loom to weave cloth. Okay, next 5 mark का क्वेश्चन है ये। Why do we, sorry, 1 markers हैं डिस्कवरी ऑफ फैक्ट्स के। Why do we need a family? Family की ज़रूरत हमें क्यों है? क्योंकि फैमिली ही है जो हमें टफ टाइम्स में सपोर्ट करती है, अ, हमें प्रोटेक्ट करती है। They provide us love and care and जो भी लाइफ के जॉयज़ हैं, सॉरोज़ हैं, आप सभी फैमिली के साथ ही शेयर करते हैं। So we need a family because they protect us and provide us love and support in our tough times. Okay, why do we add spices to our food? हम अपने खाने में स्पाइसेस क्यों ऐड करते हैं? To add taste, colour and flavour. Next is, uh, how do the different parts of the plants get water? Plants के डिफरेंट पार्ट्स तक पानी कैसे पहुंचता है? सो, सबसे पहले तो जो रूट्स हैं वो अब्जॉर्ब करती हैं वाटर को from the soil, then trunk की हेल्प से एंड ब्रांचेस की हेल्प से वो डिफरेंट पार्ट्स तक पहुंच जाता है। So firstly the roots absorb the water from soil, then it is transported to different parts by tree trunk. Okay, next, uh, why do we have ramps in our school buildings? School buildings में रैम्प्स क्यों बनाए जाते हैं? जो डिफरेंटली एबल्ड चिल्ड्रन हैं, people who can not move, जो चल नहीं सकते या फिर जो देख नहीं सकते, उनके लिए स्टेयर्स को क्लाइंब करना बहुत मुश्किल होता है। सो उनके लिए रैम्प्स बनाए जाते हैं। So for the assistance, assistance of differently abled children, बच्चों के लिए। Next, why should, uh, why should water be clean before drinking? आप पीने से पहले पानी को साफ क्यों करते हैं? To protect us from water borne disease, us from water borne disease. Water borne disease कौन कौन सी होती है? जैसे cholera, typhoid diseases. Okay, next, अभी टू मार्कर्स हैं। Why do people cook and eat together in, uh, together as in langar? जैसे कि लंगर में लोग एक साथ खाना बनाते हैं और खाते हैं, ऐसा क्यों करते हैं? To promote social harmony and social equality. वहाँ पर सभी इक्वल हैं एंड मिलजुल कर रहते हैं, साथ खाना बनाते हैं और साथ ही खाते हैं। Why is date palm so common in desert? Desertic area में, जैसे कि हमने अबू धाबी में भी देखा, डेट पाम इतने कॉमनली सीन ट्रीज क्यों हैं? बिकॉज वो ड्राई वेदर में भी सर्वाइव कर सकते हैं जहाँ पर पानी की कमी हो। So the reason being because it can survive in dry weather and places with water scarcity. Scarcity यानी कि कमी। Why does the vegetable seller have to sell the previous day's leftover vegetables first? जो वेजिटेबल सेलर है वो पिछले दिन की बची हुई वेजिटेबल्स को पहले सेल क्यों करना चाहता है? क्योंकि जो लेफ्ट ओवर वेजिटेबल्स हैं वो ज़्यादा जल्दी स्पॉइल हो जाएंगी। So because the left over vegetables might get spoiled quickly. Now last question, why are trees important for us? Trees हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है? चार रीजंस आपको बताने हैं। ट्रीज से हमें क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं? Fruits, vegetables, then, uh, flowers, medicines and, uh, shade, wood, oxygen, air to breathe. And then वो हमें फ्लड से बचाते हैं, prevent floods by fixing the soil. Okay, तो कोई भी चार पॉइंट्स आप लिख सकते हैं। इसके अलावा भी और बहुत सारे पॉइंट्स हैं। सो दैट्स ऑल स्टूडेंट्स, ये था क्लास फोर EVS का एक Sample Question Paper. Okay, thank you so much for watching.